एक रात अर्पिता एक पार्क में बैठी थी उस वक्त रात के आट बच चुके थे अभी थोड़ी ही देर हो चुकी थी लेकिन तभी अचानक उसके आसपास एक काली बिल्ले खूमने लगी ऐसा लग रहा था कि वो बिल्ले उससे कुछ कहना चाती थी इसलिए अर्पिता ने उस बिल्ली का पीछा किया उसके बाद वो बिल्ली अर्पिता को एक हावेली के पास लोगे गई वो हावेली बहुत ही जादा पुरानी लग रही थी उसके बाद अर्पिता ने अपने आस पास देखा तो वो बिल्ली कहीं गायब हो गई थी अब वोब कुछ सोचने ही वाली थी लेकिन तब ही अचानक उसे किसी औरत के रोने की आवाज आई वो सुनकर अर्पिता सोचने लग गई मुझे इस हवेनी के अंदर नहीं जाना चाहिए अगर कोई भोथ हुआ तो मुझे बाहर से यह देखना पड़ेगा आई थिंक खिड़की से उसके बाद अर्पिता उस आवाज का पिछा करने लग गई और देखा तो एक कमरे से वो आवाज आ रही थी उसके बाद अर्पिता ने खिड़की से देखा तो एक लड़की बैट पर बैट के रो रही थी उसे देखकर अर्पिता ने कहा कौन हो तो इस पर उस लड़की ने कहा आज यहाप कोई नहीं आया सब डर के भाग रहे थे लेकिन तुम आ गए हो अर्पिता ने कहा लेकिन आप हो कौन उस लड़की ने कहा मैं डायन हूं यह सुनकर अर्पिता डर वे लेकिन उस डायन ने कहा डरो मत मुझे वस तुम इस कमरे से बहार निकालो अर्पिता ने कहा लेकिन तुम इस खिर्की से बाहर जा सकती हो ना डायन ने कहा नहीं इस कमरे के चारो तरफ से सुरक्षा कवज लगा दिया है इसलिए मैं बहार नहीं निकल सकती अगर तुम मदद करोगी तो मैं बहार जा सकूँगी अगर तुम ने मुझे बहार निकाला तो मैं जिन्दीगी भर तुमारी गुलाम बन जाओंगी अर्पिता ने कहा मुझे तुम पर भरोसा नहीं है ऐसा कहकर वो वहाँ से चली गई उसके बाद अर्पिता अपने घर चली गई घर जाकर उसने वो सारी बाते अपनी मा को बता दी ये बाते सुनकर मा ने कहा नालाइक लड़की तुमने उस डायन की मदद क्यों नहीं की अर्पिता ने कहा अगर उसने मुझे मार दिया तो मा ने कहा अगर वो तुमारी गुलाम बन गई तु सोचो तुमें कितना फायदा होगा तुम जैसा कहोगी वैसा ही वो डायन करेगी अर्पिता ने कहा क्या तुम सच कहरे हो मा मा ने कहा हाँ और हम बहुत कुछ करवा सकते हैं उस डायन से अर्पिता ने कहा ठीक है मैं उसे बहार निकालूंगी लेकिन अगर वो पलट गई तो मा ने कहा तो तुम किसी भी तरह से उसके बाल काट लेना अर्पिता ने कहा लेकिन ऐसा क्यो मा ने कहा डायन को अपने बाल बहुत प्यारे होते हैं क्योंकि उसकी जादा शक्तिया उसके बालों में ही होती है इसलिए किसी भी तरह से तुम ने उसके बाल काट दिये तो फिर वो तुमें कुछ नहीं कर पाएगी अर्पिता ने कहा अगर ऐसा है तो मैं अभी जाकर उस डायन को आज़ाद करती हो ऐसा कहकर अर्पिता उस हवेली के पास चली गई उसके बाद उस लड़की को देखकर उस डायन ने कहा क्या तुम मुझे आज़ाद करोगी अर्पिता ने कहा हाँ लेकिन उसके बाद तुम्हें मैं जो भी कहूंगी वो करना पड़ेगा डायन ने कहा हाँ मुझे मज़ूर है लेकिन पहले मुझे यह से निकालो अर्पिता ने कहा मैं कैसे बाहर निकाल सकती हूँ तुम्हें डायन ने कहा तुम इस हवेनी के अंदर आज़ा और इस कमरी का दर्वाज़ा अपने हातों से खोलो फिर इस शुरक्सा कवज का असर खतम होगा और मैं आसाद हो जाओंगी अर्पिता ने कहा ठीक है जैसा तुम कवो उसके बाद अर्पिता ने हवेनी के अंदर जाकर उस कमरी को खोल लिया और वो अंदर चली गई उसके बाद वो डायन अपने असरी रूप में आ गई और वो बहुत खुश हो गई उसके बाद अर्पिता ने कहा अब मैंने तुम्हें आजाद किया है तो तुम अब वो वही करोगी जो मैं कहूंगी डायन ने कहा बूल जाओ अर्पिता ने कहा लेकिन मैंने तुम्हारी हेल्प की और तुमने भी मुझे कहा था कि तुम मेरे गुलाम बन जाओगी डायन ने कहा वो मैंने जूट बोला था अर्पितर ने कहा देखो अगर तुमने मेरी बात नहीं सुनी तो मैं तुम्हारी बाल काट दूंगी और तुम कमजोर हो जाओगी मुझे मेरी माने कहा था डायनों की शक्तिया उनके बालों में होती है इस पर डायन ने कहा सही कहा तुमारी माने लेकिन शायद वो एक बात कहना भूल गई और पिता ने कहा कौन सी डायन ने कहा एक डायन को अपने लंबे बाल बहुत प्यारे होते हैं और वो अपने बालों को किसी को भी छूने नहीं देती मेरे बालों को काटने से पहले सिर्फ जो कर दिखाओ ये सुनकर अरपिता बहुत ही ज़ादा डर गई और उसने कहा ठीक है मुझे कुछ नहीं चाहिए मैं जा रही हुई आस से इस पर उस डायन ने कहा तुम अगर चली गई तो मेरा क्या होगा अरपिता ने कहा क्या मतलब है तुमारा डायन ने कहा मैं तीन सालों से यहापर इसी कमरे में हूँ और तब से मैंने कुछ नहीं खाया है अरपिता ने कहा तो मैं क्या करू डायन ने कहा तुम मेरे खाना बन जाओ अरपिता ने कहा देखो मैंने तुम्हें बहार निकाला था और तुम मुझे ही मारोगी डायन ने कहा हाँ मुझे भोक लग रही है अब तुम्हें मरना ही होगा उसके बाद उस डायन ने अर्पिता को मार दिया और वो वहाँ से चली गई